Welcome to learnerbee, I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class 8th History की बुक का chapter 9 Women, Caste and Reform। तो देखिए, इससे पहले के चैप्टर्स हम लोग कवर कर चुके हैं, Civics के लास्ट के बचे हुए हैं वो भी हम देख, जल्दी देखेंगे। तो देखिए, इसमें स्टार्टिंग में बताते हैं कि आपने कभी सोचा है कि आज से लगभग 200 साल पहले बच्चे किस तरीके से रहते होंगे। उन दिनों में ज़्यादातर गर्ल्स जो है मिडिल क्लास की, मतलब सॉरी आज के टाइम पर नाउ डेज ज़्यादातर जो मिडिल क्लास की गर्ल्स हैं, ज़्यादातर लड़कियां स्कूल जाती हैं और वो लड़कों के साथ क्लास में पढ़ती हैं। जब हम बड़े हो रहे हैं तो हमने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी हैं, है ना, और हमने ये देखा है कि हम लोग पहले स्कूल जाते हैं, फिर हम कॉलेज जाते हैं या फिर यूनिवर्सिटीज़ जाते हैं और उसके बाद जॉब लेते हैं। और लड़कियां भी ऐसा ही करती हैं कि पहले उन्होंने पढ़ाई करी, फिर यूनिवर्सिटी कॉलेज वगैरह गई और फिर जॉब करी। और फिर एडल्ट्स जब होते हैं 18 की एज से पहले, अभी तो 18 की एज के बाद मैरिज कर सकते हैं, अब शायद लॉज में कुछ बदलाव आ जाए समय के साथ साथ, तो मे बी और ज़्यादा एज बढ़ा दी जाए। तो they, they have to be adults before they are legally married. तो एडल्ट होना ज़रूरी है लीगली मैरिज करने के लिए लॉ के अकॉर्डिंग। वो किसी से भी शादी कर सकती हैं लड़कियां, चाहे वो किसी, मतलब लड़की किसी भी लड़के से शादी कर सकती है, चाहे वो किसी भी कास्ट का हो, किसी भी कम्युनिटी का हो। और विडोज़ यानी कि जो विधवा हैं वो पुनर्विवाह मतलब दोबारा से शादी कर सकती हैं। सारी की सारी विमेन मैन के तरह ही वोट देती हैं और इलेक्शन में खड़ी भी हो सकती हैं। ऑफ कोर्स ये राइट्स जो हैं ये एक्चुअली हर किसी के पास नहीं है। ज़्यादातर लोगों के पास ये राइट्स है पढ़ने का, फिर उसके बाद जॉब करने का राइट्स तो सबके पास है, मगर हर कोई इन राइट्स को अवेल नहीं कर पाता, मतलब इनका इस्तेमाल नहीं कर पाता है। ज़्यादातर जैसे कि जो बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं वो अपने बच्चों को स्कूल में नहीं पढ़ा पाते हैं। पुअर जो है उनके पास लगभग आज के टाइम पे तो काफ़ी एक्सेस आ गई है एजुकेशन की, बट फिर भी बहुत ही पिछड़े इलाके हैं जहाँ पर बच्चे आज भी स्कूल नहीं जाते हैं। काफ़ी सारी फैमिलीज़ जो हैं वो, and in many families women can not choose their husband. तो काफ़ी सारी फैमिलीज़ में विमेन, मतलब गर्ल्स के पास कोई हक नहीं होता कि अपने हस्बैंड को खुद चूज़ करे, जो फैमिली मतलब उनके लिए ला देती है या फिर उनको ज़बरदस्ती करनी पड़ती है। ऐसा भी आज भी हमारे समाज में चलता है। 200 ईयर्स अगो, है ना, आज का समाज बहुत ज़्यादा बदल चुका है। हमारे पास as a family, as a person बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंस है, बहुत ज़्यादा हमें आज़ादी मिल चुकी है। आज से 200 साल पहले ना ही पढ़ने की आज़ादी थी, ना ही अपने तरीके से जीने की आज़ादी थी। आज बहुत बदलाव आ चुके हैं। लगभग 200 साल पहले चीज़ें बहुत अलग थी। ज़्यादातर चिल्ड्रन, ज़्यादातर जो है ना पाँच छः, पाँच साल, छः साल, दस साल, ग्यारह साल, मतलब आप समझ लो ग्यारह बारह साल की बच्ची की तो शादी होनी ही होनी है। छोटे छोटे बच्चों की शादियाँ कर दी जाती थी और बोथ हिंदू हो या फिर मुस्लिम हो, उसमें दोनों धर्मों के आदमी जो हैं वो एक से ज़्यादा वाइफ रख सकते थे। आज तो कोई हिंदू मैंने एक से ज़्यादा वाइफ रखे तो वो इलीगल होता है, है ना। उस समय पर कोई भी सब मतलब सारे आदमियों को परमिशन थी कि वो कितनी भी वाइफ्स रख सकते हैं, कितनी भी शादियां कर सकते हैं। कुछ पार्ट कंट्री के ऐसे थे जहाँ पे विडोज़ वर प्रेज्ड, विडोज़ मतलब जो वो होती है विधवा, उनको प्रेज किया जाता था, मतलब उनकी तारीफ़ें होती थी कि अगर वो अपने पत्नी, जैसे कि पत्नी है, उसका पति मर गया है, अगर पत्नी अपने पति की चिता में जिंदा जल जाए तो बहुत ही उसको अच्छा माना जाता था, उसकी तारीफ़ें की जाती थी और कहा जाता था ये तो सती है। सती की पिक्चर जो है यहाँ पर ड्रॉ की गई है। तो एक ऐसी प्रैक्टिस थी जो कि it was one of the many pictures of Sati painted by European artist who came to India. The practice of Sati was seen as evidence of barbarianism of the East. तो प्रैक्टिस ऑफ सती मतलब एक औरत को ज़िंदा जला देना उसके पति के चिता में एक बहुत ही बर्बर और एक बहुत ही ख़राब चीज़ की तरह देखा गया यूरोपियंस के द्वारा। बिल्कुल सही बात है, आप खुद सोचिए एक औरत को ज़िंदा जलाया जा रहा है और लोग खड़े हुए देख रहे हैं, तमाशा देख रहे हैं। इस तरीके के रिचुअल्स हमारे देश में हुआ करते थे। आज तो ऐसा कोई नहीं कर सकता। और विमेन जो कि मरती थी इस तरीके से उनको सती कहा जाता था और कहा जाता था ये तो वर्चुअस वुमेन है, ये तो बहुत ही अच्छी औरत है। विमेन के पास प्रॉपर्टी का कोई भी राइट नहीं था। बिसाइड ज़्यादातर वुमेन जो हैं वर्चुअली उनके पास कोई मतलब had virtually no access to education, मतलब पढ़ाई लिखाई तो औरतें कर ही नहीं सकती थी। कई सारे पार्ट्स देश के ऐसे थे वो ऐसा समझते थे कि अगर लड़की पढ़ेगी तो वो विधवा हो जाएगी, मतलब पढ़ेगी तो उसका पति मर जाएगा। इस तरीके की बातें बहुत सारे भाग में, बहुत सारे एरियाज़ में हमारे देश के समझी जाती थी, मानी जाती थी। और डिफरेंस जो है मेन और विमेन का वो सिर्फ सोसाइटी में ही नहीं था। Most regions people were divided along lines of caste, मतलब एक इंसान को सिर्फ औरत या आदमी के बीच में ही नहीं बांट रखा था बल्कि कास्ट के बीच में भी। खैर कास्ट का सिस्टम तो आज भी बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है हमारे देश में, और आज से 200 साल पहले तो सोचिए कितना ज़्यादा होगा। तो ब्राह्मण क्षत्रिय को अपर कास्ट माना जाता था और बाकी सारे जो व्यापारी ट्रेडर्स होते थे या फिर मनी लेंडर्स होते थे जिनको हम वैश्य कहा, कहा कहते हैं, उनको ब्राह्मण और क्षत्रियों से नीचे रखा जाता था। जैसे कि हमारे हिंदू धर्म में चार वर्ण है ना, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो मतलब कहा जा कहते थे, ऐसा माना जाता था पहले कि भाई जो ब्राह्मण हैं और क्षत्रिय हैं ये तो ऊंचे हैं, और जो वैश्य और शूद्र हैं, मतलब वैश्य ब्राह्मण और क्षत्रियों के नीचे हैं और शूद्र तो बिल्कुल ही नीचे हैं, वो तो मतलब बात ही नहीं करी करनी चाहिए उनसे। तो तो ब्राह्मण क्षत्रिय थे उनको अपर कास्ट मानते थे और ट्रेडर्स, व्यापारी, मनी लेंडर, वो वैश्य, उनको ब्राह्मण क्षत्रियों से नीचे माना जाता था। और पीजेंट्स हो गए, आर्टिसंस हो गए, वीवर्स, पॉटर्स, इनको हम लोग मतलब हम लोग क्या यार, हम लोग तो मतलब आज के समय पे तो ये सब चीज़ें होनी ही नहीं चाहिए। पहले ज़माने में इनको शूद्र कहा जाता था। जो वीवर्स मतलब बुनकर होते थे या फिर घड़ा बनाने वाले होते थे, इन सबको कहा जाता था शूद्र हैं ये। और at the lowest rung were those who labour to keep cities and villages clean और worked at jobs that upper caste considered polluting. तो मतलब कुछ ऐसी जॉब्स भी होती थी, सबसे नीचा उनको समझा जाता था जो अपर कास्ट समझती थी ये तो बहुत ही गंदा काम है, जैसे कि टॉयलेट साफ़ करने का काम, नालियाँ साफ़ करने का काम। और अपर कास्ट कहती थी कि भाई ये तो हमें पल्यूट कर देंगे, अगर ये हमारे आसपास भी आ जाएंगे हमें गंदा कर देंगे।
और इससे क्या होता था, that is lead to the, that is it could lead to the loss of caste status. तो इसका मतलब ये ऐसा मानते थे कि अगर अपर कास्ट लोअर कास्ट जो बिल्कुल नीची कास्ट है, जैसे कि जिनको अनटचेबल या फिर अनटचेबल ही कहा जाता था, कि अगर ये आसपास आ गए ना हाई कास्ट के, तो हाई कास्ट वाले पर्सन की भी जाति लूज़ हो जाएगी, जाति ख़त्म हो जाएगी। तो अपर कास्ट जो थे ना वो अनटचेबल्स को बहुत ही मतलब treated, uh, the upper caste also treated many of these groups at the bottom as untouchable, मतलब छुआछूत के होते हैं ना, छुआछूत की जो वो है प्रथा थी, वो अनटचेबल्स जो बिल्कुल नीचे काम करते थे, साफ़ सफाई करने वाले, उनको बहुत बुरा समझा जाता था। उनको टेम्पल्स में आना भी अलाउड नहीं था, उनको कुएँ से पानी भरना भी अलाउड नहीं था। जहाँ पर अपर कास्ट के लोग जिस कुएँ से पानी भरते थे ना, उस कुएँ से अनटचेबल लोग पानी नहीं भर सकते थे। और तालाबों में नहाने की मनाही थी जहाँ पर अपर कास्ट नहाते थे। और they were seen as inferior human beings, तो जो अनटचेबल्स थे उनको इन्फीरियर ह्यूमन बींग्स की तरह समझा जाता था कि मतलब ये तो निचले दर्जे के वो हैं, ह्यूमंस हैं। Over the nineteenth and twentieth century many of these norms and perspective slowly change. तो नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में तो ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बदल चुकी हैं। तो नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी में चेंजेस काफ़ी ज़्यादा आने लगे थे। तो वर्किंग टुवर्ड चेंज, कैसे कैसे बदलाव आए। अर्ली नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा डिबेट्स होती थी, डिस्कशंस होते थे कि जो सोशल कस्टम्स हैं, प्रैक्टिस हैं, ये मतलब इनका नया करेक्टर आना चाहिए, इनमें बदलाव आना चाहिए। एक इंपॉर्टेंट रीज़न ये था कि development of new forms of communication. तो इतने ज़्यादा नाइनटीन्थ और नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी में इतने ज़्यादा जो बदलाव आ रहे थे वो इसलिए आ रहे थे क्योंकि नया फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन डेवलप हुआ था। जैसे कि कम्युनिकेशन का मतलब होता है जैसे कि मैं अभी आपसे कम्युनिकेट कर रही हूँ, आप फ़ोन पे बात करते हैं, आप इंटरनेट चलाते हैं, आप यूट्यूब पे वीडियोस देखते हैं, है ना, ये एक फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन ही तो है। टीवी पे न्यूज़ देखते हैं, वो आपको बता रहे हैं और आप सुन रहे हैं, ये वन वे कम्युनिकेशन हो गया। तो फॉर द फर्स्ट टाइम पहली बार बुक्स हो गई, न्यूज़पेपर हो गए, मैगजीन, लीफलेट्स और पैम्फलेट्स ये प्रिंट हुए। तो नाइनटीन्थ एंड ट्वेंटियथ सेंचुरी में किताबें छपने लगी, मैगजीन्स छपने लगी और वो पैम्फलेट्स होते हैं ना, वो जो पर्चे बांटते रहते हैं, ये सब छापे जाने लगे। और ये काफ़ी ज़्यादा सस्ते थे। जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स होती थी, मैन्यूस्क्रिप्ट्स क्या होती हैं, ऐसी किताबें जो हाथ से लिखी जाती थी, वो बहुत ज़्यादा महंगी होती थी। और ये जो प्रिंटेड किताबें थी काफ़ी सस्ती होती थी, इसलिए ऑर्डनरी लोग भी इनको पढ़ सकते थे और कुछ भी लिख सकते थे और अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस कर सकते थे अपनी ही भाषा में। सारे के सारे इश्यूज़ जो चाहे सोशल हो, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो, रिलीजियस हो, इनके बारे में डिबेट होने लगी। डिबेट का मतलब है बातचीत होने लगी और डिस्कस करने लगे, discussed by man and sometimes women as well, आदमी औरत इनको डिस्कस करने लगे नए नए शहरों में। डिस्कशंस जो हैं काफ़ी बड़ी पब्लिक तक पहुंचते थे and could become Line to movements of social change. मतलब इतने ज़्यादा बदलाव भी आ, आ जाते थे समाज में कि मतलब इतनी ज़्यादा किताबें लिखी गई, न्यूज़पेपर्स में लिखा गया, इतने लोगों ने पढ़ा तो लोगों के मन में बदलाव आया। फिर एक तरह से आंदोलन से खड़े हो जाते थे इनकी वजह से। तो these debates were often initiated by Indian reformers and reform groups. तो ये डिबेट्स जो है वो स्टार्ट की गई थी काफ़ी सारे इंडियन रिफॉर्मर्स के द्वारा, रिफॉर्म ग्रुप्स के द्वारा। One such reformer was Raja Ram Mohan Roy. तो ये रिफॉर्मर थे राजा राम मोहन रॉय, उन्होंने फाउंड किया था, ये इंपॉर्टेंट है, ब्रह्मो समाज। तो राजा राम मोहन रॉय, ब्रह्मो समाज, ये चीज़ ना आप लोग को मतलब याद रख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि राजा राम मोहन रॉय ने ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी। लेटर उसको पहले तो ब्रह्मो सभा कहा जाता था उसको, जो राजा राम मोहन रॉय ने स्टार्ट किया था, फिर बाद में उसका ब्रह्मो समाज नाम हो गया था। कलकत्ता में इन्होंने इसको स्टार्ट किया था। पीपल जैसे राजा राम मोहन रॉय, उनको रिफॉर्मर कहा जाता है। रिफॉर्मर क्यों? क्योंकि वो सोसाइटी में ज़रूरी बदलाव लेकर के आए और जो बुरी प्रैक्टिसेस थी उनको उन्होंने ख़त्म करने की कोशिश की। उन्होंने सोचा कि best way to ensure such changes was by persuading people. तो मतलब बेस्ट वे है कि भाई किस तरीके से ये जो बुरी बुरी प्रथाएं हैं, सती प्रथा जैसी, इनको ख़त्म किया जाए। तो उन्हें समझ में आया कि भाई लोगों को परसुएट करो कि भाई जो आपकी बुरी आदतें हैं इनका, इनको छोड़ो, ओल्ड प्रैक्टिसेस को छोड़ो और एक नई, नया जीने का तरीका अपनाओ। तो परसुएट करो लोगों को कि आप जो कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं, समाज के लिए गलत है और हर किसी के लिए गलत है, और उससे लोग मान जाए, मान जाते हैं, कई बार कानून बनाने पड़ते हैं, है ना। तो Raja Ram Mohan Roy was in to spread, तो राजा राम मोहन चाहते थे कि एजुकेशन, जो वेस्टर्न एजुकेशन है वो स्प्रेड हो कंट्री में, जिससे ग्रेटर फ्रीडम आए और इक्वालिटी आए वुमेन के लिए। तो देखिए वेस्टर्न कल्चर में वुमेन कंपैरेटिवली इंडियन कल्चर से या फिर ईस्टर्न कल्चर से ज़्यादा इंडिपेंडेंट थी। तो राजा राम मोहन रॉय चाहते थे कि जो वेस्टर्न एजुकेशन है वो पढ़ाई जाए हमारे देश में भी, ताकि वुमेन, औरतों को ज़्यादा आज़ादी मिले। उन्होंने लिखा था, he wrote about the way women were forced to bear the burden of domestic work. तो मतलब राजा राम मोहन रॉय लिखते थे, लिखते हैं कि किस तरीके से विमेन घर का सारा काम करती हैं और पूरी ज़िंदगी उनकी किचन में ही रह जाती है और उनको पढ़ाई लिखाई बिल्कुल नहीं करने दी जाती है। ये राजा राम मोहन रॉय की पिक्चर है। अब changing the lives of widows, तो सती प्रथा को ख़त्म करने के लिए काम किया था राजा राम मोहन रॉय ने। और राजा राम मोहन रॉय पर्टिकुलरली उन्होंने, Raja Ram Mohan Roy was moved by the problem faced by by widows in their lives. He began a campaign against practice of sati. तो सती प्रथा को ख़त्म करने के लिए इन्होंने बहुत काम किया था। राजा राजा राम मोहन रॉय को बहुत सारी भाषाएं आती थी, संस्कृत, पर्शियन और लैटिन और बहुत फ्रेंच, इंग्लिश, बहुत सारी भाषाएं इनको आती थी। इनको पॉलीग्लॉट बोला जाता है, जिसको बहुत सारी भाषाएं आती हों। और उन्होंने अपनी काफ़ी ज़्यादा लिखते भी थे। इन्होंने अपनी राइटिंग से भी ये दिखाने की कोशिश की कि विडो को जिस तरीके से जलाया जाता है ऐसा हमारे शास्त्रों में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है। There was Widow burning had no sanction in ancient text. जो हमारे पुराने ग्रंथ हैं उनमें विडो बर्निंग को कहीं भी सही नहीं माना गया है। अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में as we have read chapter seven में पढ़ा था कि काफ़ी सारे ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने भी क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया था इंडियन ट्रेडिशंस को, इंडियन कस्टम्स को। तो ब्रिटिशर्स जब देखते थे यार किस तरीके से मतलब औरतों को ज़िंदा चलाया जा रहा है, तो ये सब बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते थे अंग्रेज़ हमें, और हमारे देश के लोगों ने भी कहा कि भाई ये सब चीज़ें सही नहीं है, जो गलत है वो गलत है। तो राजा राम मोहन रॉय ने इस चीज़ को रोकने की कोशिश की। सती क्या होता, सती क्या है, मतलब पति अगर मर गया है तो पत्नी को उसकी चिता में ज़िंदा जला दो, ये होता है सती। तो ये सारे कस्टम्स का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया गया। और राजा राम मोहन रॉय जो है वो काफ़ी रेप्यूटेड लर्नड मैन थे, मतलब काफ़ी पढ़े लिखे, काफ़ी रेप्यूटेशन वाले पर्सन थे, तो सब उनकी सुनने को भी तैयार थे। तो 1829 में सती बैन हो गई। तो ये ईयर भी आप लोग याद रख लीजिए कि सती बैन कब हुआ, सती बैन हुआ है 1829 में। The strategy adopted by Raja Ram Mohan Roy was used by later reformers. तो स्ट्रैटेजी क्या थी राजा राजा राम मोहन रॉय की? उन्होंने कहा, मतलब राजा राम मोहन रॉय ने कहा कि भाई देखिए पुराने ज़माने में सदियों से हमारे देश का जो कल्चर चला आ रहा है उसमें सती प्रथा तो कहीं भी है ही नहीं, तो आप क्यों कर रहे हैं? हमारे पुराने स्क्रिप्चर्स में, हमारे ग्रंथों में कहीं नहीं लिखा हुआ है सती के बारे में। तो यही चीज़ बाकी सारे रिफॉर्मर्स जैसे कि विडो रीमैरिज कराने के लिए, लड़कियों को पढ़ाने के लिए पुराने पुराने ग्रंथों का सहारा लिया गया लोगों को समझाने के लिए कि भाई हमारे समाज में ये सब होता था, आज जो कुरीति आ गई है ये पहले नहीं थी, इनको मत मानो। तो प्रैक्टिस जो थी पुराने ज़माने में एग्जिस्ट नहीं करती थी, तो इसलिए राजा राम मोहन रॉय ने लोगों को आराम से समझा दिया। अभी देखिए ज़रा हुक स्विंग फेस्टिवल, इसमें क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर फेस्टिवल है ये। इसमें एक अजीब सी सफरिंग दी जाती है और क्या किया जाता है, स्किन में आपके हाथ में हुक घुसा दिए जाते हैं और उस फिर उसको लटका दिया जाता है। यूरोपियन ऑफिशियल्स ने देखा कि भाई ये भी बहुत ख़राब है। और किसके हुक लगाए जाते हैं, दलित्स, जो गरीब लोग हैं, अनटचेबल्स जिनको माना जाता है, उनके हाथों में हुक लगा के उनको लटका दिया जाता है कि भाई तड़पो। तो कितना बारबरिक और कितनी ख़राब चीज़ है। तो इसमें एडवोकेट ऑफ सती मतलब opponent of sati. Advocate of sati का मतलब होता है कि सती के फेवर में कौन लोग थे और सती को नापसंद करने वाले। सती कोई लड़की नहीं है, सती है एक प्रैक्टिस जिसमें औरत को जला दिया जाता है। तो इसमें जो सती के कहते हैं कि सती सही है, ये कहते हैं कि वुमेन जो है ना बाय नेचर इन्फीरियर होती है, मतलब वुमेन के अंदर दिमाग कम होता है और वो कोई भी काम नहीं कर सकती हैं सही सही से, उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता, ज़्यादातर जो है अपनी आ, मतलब अपने आप कुछ नहीं कर सकती, इसलिए अपने हस्बैंड की डेथ के बाद उनका कोई काम होता नहीं है दुनिया में, इसलिए उनको मर ही जाना चाहिए। और जो सती के अपोनेंट है वो कहते हैं कि आप ने वुमेन को अपॉर्चुनिटी तो दी नहीं, आपने तो उन्हें पढ़ाया लिखाया ही नहीं, आपने उन्हें कोई घर के रसोई के अलावा उन्हें कोई काम करने ही नहीं दिया, तो आप कैसे कह सकते हैं कि वुमेन इन्फीरियर है। वुमेन को आप नॉलेज दें, विजडम दें और फिर उसके बाद आप तय करें, क्योंकि अगर कोई आपने किसी इंसान को पढ़ाया फिर वो रिजल्ट नहीं ला रहा है तो आप कह सकते हैं वो इन्फीरियर है या फिर उसको समझ में नहीं आ रहा है, बट आप किसी को बिना पढ़ाए कैसे कह सकते हैं कि उसको कुछ समझ में नहीं आता है, वो नहीं पढ़ता है, है ना। तो ये बात है।
अब ईश्वरचंद्र विद्यासागर के बारे में तो सबसे पहले आप लोगों को याद रखना है कि सती प्रथा का अंत किसके एफर्ट्स की वजह से हुआ? वो हुआ राजा राममोहन रॉय के एफर्ट्स के बाद और लॉ लाया गया था 1829 में सती प्रथा को ख़त्म करने के लिए। अब आते हैं एक और रिफॉर्मर के बारे में जो हैं ईश्वरचंद्र विद्यासागर। उन्होंने भी जो पुराने एंशियंट टेक्स्ट हैं उन्होंने भी एंशियंट टेक्स्ट की हेल्प करी, हेल्प ली, सॉरी एंशियंट टेक्स्ट की हेल्प ली, पुरानी किताबों की या फिर पुराने ग्रंथों की हेल्प ली, ये दिखाने के लिए कि भाई हमारे देश में जो विधवा हैं उनका पुनर्विवाह हो सकता है, विडो रीमैरिज या फिर विधवा पुनर्विवाह किया जा सकता है। और ये सजेशन भी ब्रिटिश ऑफिशियल ने एक्सेप्ट कर लिया और लॉ पास कर दिया 1856 में विडो रीमैरिज को मतलब परमिट करने के लिए कि भाई विडोज़ रीमैरिज कर सकती हैं। और those who were against the remarriage of widows opposed Vidyasagar and even boycotted him. तो कुछ लोग जो जिनको ये आइडिया बड़ा बुरा लग रहा था कि भाई विधवा दोबारा से शादियां कैसे कर सकती हैं, तो उन्होंने ईश्वरचंद्र विद्यासागर के इस आइडिया को बहुत ज़्यादा नकार दिया। तो ये डेट इंपॉर्टेंट है कि जो विडो रीमैरिज एक्ट कब लाया गया, 1856 में। और कमेंट में आप लोग बताएंगे मुझे कि सती एबॉलिशन एक्ट कब आया था, अभी दो मिनट पहले ही मैंने आपको बताया था, तो वो भी याद रखना है। सेकेंड सेंचुरी के हाफ के बाद, मतलब second half, sorry second half of nineteen century, nineteen century का जो बाद वाला टाइम था और मूवमेंट चले कि विडो की दोबारा रीमैरिज होनी चाहिए अलग अलग पार्ट्स में। और तेलुगु स्पीकिंग, जो तेलुगु स्पीकिंग वाला रीजन है मद्रास प्रेसिडेंसी का, उसमें वीरसलिंगम पंटुलु, ये बिल्कुल नाम याद रखिए, वीरसलिंगम पंटुलु, उन्होंने एक एसोसिएशन बनाई विडो रीमैरिज के लिए। तो ये सब क्वेश्चंस भी आ जाते हैं कि रीमैरिज के लिए एसोसिएशन तेलुगु स्पीकिंग एरियाज में किसने बनाई थी, तो वीरसलिंगम पंटुलु ने ये एसोसिएशन बनाई थी। इसी time around the same time काफ़ी सारे इंटेलेक्चुअल्स जो हैं and reformers in Bombay pledged themselves to work for the same cause. तो काफ़ी सारे और भी लोगों ने प्लेज किया कि हम विडो रीमैरिज के लिए काम करेंगे। नॉर्थ इंडिया में स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक एसोसिएशन बनाई आर्य समाज नाम की, ऑल्सो सपोर्टेड विडो रीमैरिज। तो ये कौन थे? ईश्वरचंद विद्यासागर, जिन्होंने ये सारा का सारा काम मेनली स्टार्ट किया था और जिनके एफर्ट्स की वजह से अंग्रेज़ों ने 1856 में विडो रीमैरिज एक्ट पास किया था। फिर ये ईश्वरचंद विद्यासागर का काम था। अब इसके बाद आर्य समाज से कौन रिलेटेड है? स्वामी दयानंद सरस्वती। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखनी है कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी। इससे पहले ब्रह्मो समाज था। ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की थी? वो की थी राजा राममोहन रॉय ने। और स्वामी दयानंद सरस्वती ने फाउंड किया था आर्य समाज। तो देखिए जो डीएवी स्कूल्स होते हैं ना, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल, वो इन्हीं के द्वारा स्टार्टिंग में एस्टेब्लिश किया गए, किए गए थे स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। इन्होंने भी सपोर्ट किया विडो विडो रीमैरिज के आइडिया को। और काफ़ी सारे विडोज़ थी जो उन्होंने एक्चुअली मतलब मैरिज, मतलब क्या हुआ ना देखिए कि बहुत सारे एक्ट बन गए, एक्ट भी बन गया, बहुत लोगों ने काम भी कर लिया, बट बहुत ही कम ऐसी विधवा थी जिनकी दोबारा उस समय पर शादी हो पाई थी।
Those who married were not easily accepted in society and conservative group continued to oppose the new law. तो जिनकी मतलब शादी हो भी जाती थी तो सोसाइटी में लोग उन्हें एक्सेप्ट नहीं करते थे, अपनाते नहीं थे। और जो कंजर्वेटिव लोग थे, जो दकियानूसी विचारधारा के लोग थे, जो पुराने ज़माने की आइडियोलॉजी में जीते थे, उन्होंने भी पुनर्विवाह, विधवा पुनर्विवाह को एक्सेप्ट नहीं किया। तो दयानंद सरस्वती ने फाउंड किया आर्य समाज, इंपॉर्टेंट है 1875 में। अटेम्प्ट टू रिफॉर्म हिंदुइज्म, मतलब हिंदुइज्म जो ख़राब हो चुका है उसको ठीक किया जाए। अब ये जो है ना आगे का चैप्टर है girls begin going to school, ये वाला हम लोग आगे के वीडियोस में देखेंगे। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.